Hello viewers, welcome back to the channel. Viewers, पिछले सेशन में हमने ये जाना था कि कैसे पोर्टुगीज यहाँ पे आए, अपना साम्राज्य बसाए, खुद को इस्टेब्लिश किया, पर धीरे धीरे उनकी डिक्लाइन होना स्टार्ट हो गई। कहीं ना कहीं कहें तो उनकी जो पॉलिसी रही होंगी वो यहाँ के लोगों के फेवर में नहीं थी और बहुत सी ऐसी चीज़ें जो उनको नहीं करना चाहिए था और वो यहाँ पे कर बैठे। वैसे ही उनके बाद जो आए वो डच थे। व्यूअर्स, बेसिकली जो डच थे ना वो यहाँ पे सेटलर्स नहीं थे, वो यहाँ पे सेटल होना नहीं चाहते थे। वो चाहते थे कि हम आए यहाँ पे व्यापार करें और फिर हम चले जाएं। तो जब यहाँ पे डच आए, डच बहुत सारे जो कंपनी है यूरोप की, उनको सब मिला के एक कहा गया कि यूनाइटेड East India Company, और ये वी ओ सी से भी जाना जाता है, Dutch East India Company V O C से भी जाना जाता है। वी ओ सी का फुल फॉर्म अगर कहें तो ब्रिंगडे ऑस्टिंडेसी कैम्पेंगे, तो ये इसका वी ओ सी का नाम था। ये इस्टेब्लिश हुआ था बीस मार्च सोलह सौ दो को। सबसे पहले जब ये डच यहाँ पे आए तो वो सेटल हुए थे मसूलीपट्टनम में। धीरे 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 वो धीरे धीरे फिर फैलते गए। फिर वहाँ पे पुलिकट आए, पुलिकट में स्टार्ट किया, फिर चिनसूरा में अपने आप को बसाया, फिर कासिम बाजार में बसाया, बालासोर में बसाया। और मसूलीपट्टनम के बाद जो दूसरे जगह पे जो गए थे वो सूरत था। अगर वो ट्रेड करते थे, ट्रेड करते थे किन किन चीज़ों की, तो कॉटन की, इंडिगो की, स्पाइसेस की, सिल्क की और अफीम की भी वो ट्रेड करते थे। और बदले में उनको क्या मिलता था? बदले में उनको गोल्ड मिलता था। वो वहाँ से कॉटन ट्रेड करने आते थे गोल्ड लेके, यहाँ के लोगों को गोल्ड मिलता था। अब बात करें तो जो सबसे पहला व्यक्ति है उसका नाम है कॉर्नेलियस डी होंटो, जो सबसे पहले यहाँ पे आया था। कॉर्नेलियस डी होंटो सबसे पहले डचमैन था जो यहाँ पे आया था, और वो सबसे पहले सुमात्रा और जावा पहुँचा था पंद्रह सौ छियानवे में, ठीक है। उसके बाद वो इंडिया के तरफ आया, जो सारे कंपनियों को मिला के एक कंपनी बनाया, ईस्ट इंडिया कंपनी नीदरलैंड, सोलह सौ दो को। और सोलह सौ पाँच में वो मसूलीपट्टनम आया। सबसे पहले वो मसूलीपट्टनम आया और यहाँ पे पहला फैक्ट्री इस्टेब्लिश किया। दूसरा, उसके बाद ठीक सोलह सौ सोलह में वो सूरत चला जाता है। वहाँ पे भी जाके वो अपने फैक्ट्री का, फैक्ट्री वहाँ पे स्टार्ट नहीं करता है, वहाँ के लोगों के साथ मतलब कि टर्म बनाता है और धीरे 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 वो फैलना स्टार्ट करता है वहाँ पे।
बसना स्टार्ट करता है। फिर 1616 के बाद, उससे पहले क्या हुआ था ना कि 1609 और 1610 में पुलिकट में जो तमिलनाडु में है, वो सबसे पहले वहाँ पे फैक्ट्री स्टैब्लिश किया था। मेन फैक्ट्री इसका बोल सकते हैं तो यहाँ भी पुलिकट में था। और एक चीज़ और यहाँ पे जाना जा सकता है कि एक गोल्ड कॉइन इन्होंने, इन लोगों ने इशू किया था, जिसका नाम था पैगोडा। पैगोडा से जाना जाता है, उसका नाम पैगोडा इन्होंने रखा था। उस गोल्ड कॉइन ट्रेड के लिए रखे थे, मेन पर्पस उसका ट्रेड था। अब बात की जाए तो जब डच यहाँ पे आया, धीरे धीरे वो कैसे अपने मतलब कि अपना जो ट्रेड था वो फैलाना स्टार्ट किए, कहाँ कहाँ से उन्होंने फैक्ट्रियाँ डाली, कहाँ पे वो सेटल हुए। पता है कि सबसे पहले जो आया था वो मसूलीपट्टनम था इस जगह पे, फिर वो यहाँ के बाद पुलिकट गया, यहाँ पे वो मेन फैक्ट्री अपना सबसे पहले लगाया, और फिर पुलिकट के बाद वो सूरत गया। सूरत यहाँ पे भी इसने व्यापार के लिए मतलब कि अच्छे मतलब एक्चुअली क्या था कि सूरत में उस समय भी बहुत से ब्रिटिशेस और पोर्टुगीज़ का कब्जा था, तो सूरत पे उसको वहाँ पे वो कुछ खास इनको मिल नहीं पाया। लेकिन धीरे धीरे कहते हैं ना कि आंखें जमाए बैठे तो इन लोगों ने वहाँ पे ऑक्यूपाई करने स्टार्ट किया, तो फिर डच भी वहाँ पे शामिल हो गए। अब क्या था कि यहाँ पे चिनसूरा, चिनसूरा नामक देख सकते हैं यहाँ पे ये जो जगह है, इन इस जगह पे इन्होंने पंद्रह सौ तिरपन में अपना बिगेस्ट सेंटर जिसको बोलते हैं, सबसे बड़ा सेंटर, सबसे बड़ा सेंटर इन लोगों ने यहीं पे खोला था। उसके बाद एक और जगह है गोत, गोत ये जो है ना वो फोर्ट है, वो वहीं पे चिनसूरा में ही बनाया गया था। गोत्सवातु जो फोर्ट है वो इसने बनाया था चिनसूरा में, ठीक है। फैक्ट्री का जो प्रोडक्शन सबसे पहले कहते हैं ना कि डच जो ये थे कि वो फैक्ट्री प्रोडक्शन किए थे, फैक्ट्री लगाना स्टार्ट किया। और सबसे पहले कहा जाता है कि जो प्रोडक्शन स्टार्ट किया किसी कंपनी ने तो वो डच ही थे। होता क्या था कि पोर्टुगीज़ भी यहाँ पे आए और यहाँ का रॉ मटेरियल, कॉटन, सिल्क ये सब लेके गए, पर उन्होंने यहाँ पे फैक्ट्री नहीं लगा। फैक्ट्री ऐसा कह सकते कि गोदाम, वो यहाँ पे आए तो गोदाम लगाए, मतलब कि सारा जो खरीदा हुआ सामान था उस सबको वो स्टोर करते थे और यहाँ से वो लेके जाते थे अपने यूरोप, वहाँ पे सामान ये बनाते थे नई नई चीज़ों को और दूसरे दूसरी जगह पे वो सेल करते थे। लेकिन जो डच था वो यहाँ पे फैक्ट्री स्टार्ट किया प्रोडक्शन, मतलब कि यहाँ पे लोगों को हायरिंग स्टार्ट कर दिया, लोगों का हायरिंग स्टार्ट हो गया और सैलरी बेस्ड पे उनको रखा गया कि अब उन्हें सैलरी भी दी जाती थी।
कहाँ पे? तो कासिम बाज़ार में। लगभग तीन हज़ार वर्कर, कह सकते तीन हज़ार काफ़ी उस समय बहुत बड़ी बात है, तीन हज़ार वर्कर उनके फैक्ट्री में थी। सिल्क प्रोडक्शन होता था, फिर प्रोडक्शन के बाद जो क्लोथ है कॉटन है, उस, उन सबको, उन सबसे ये क्लोथ बनाया जाता था और फिर वो सब चीज़ों जो है वो उनको यूरोप में बेचते थे। तो डच का यहाँ आना एक तरह से अच्छी अच्छा कह सकते हैं कि यहाँ पे अच्छी चीज़ें वहाँ स्टार्ट हो गई। अब एक है कि जो स्पाइसेस और ब्लैक पेपर, ये ये कहा जाता है कि जब ब्रिटिश और डच में उनके रिश्ते ख़राब होने स्टार्ट हुए तो एक ट्रीटी के कारण उन्हें इंडोनेशिया भेज दिया गया कि अब इंडोनेशिया के जगह पे इंडोनेशिया में जो है वो सिर्फ और सिर्फ डच का हक होगा और जो इंडिया है वहाँ पे ब्रिटिश का होगा। लेकिन इसके बाद भी कहा जाता है कि जो डच है वो ट्रेड यहाँ से इंडिया से स्टार्ट रखे थे, ब्लैक पेपर स्पाइसेस का ट्रेड वो करते ही थे अफीम का। तो इससे फिर एक लड़ाई हो गया। कहा जाता है कि उनका जो नेवी पावर है ना वो काफ़ी एडवांस था। काफ़ी एडवांस इसलिए माना जाता है कि उनका जो शिप था वो जो था वो काफ़ी हल्का हुआ करता था, जिसके कारण वो आराम से पानी में मूव कर जाता था और अपने रूट को बदल सकता था। तो ये एडवांटेज था डच के साथ, उनको शिप बिल्डिंग बहुत अच्छा आता था, ठीक है। जो ब्रिटिश था, पर ये चीज़ ब्रिटिश को अच्छा नहीं लगता था कि वो यहाँ पे आता था और ट्रेड करता था। उनको एक छत्र राज चाहिए था ब्रिटिशर्स को मेन, ठीक है। और वैसे ही जो था वो पोर्टुगीज़ था, पोर्टुगीज़ का भी यही ट्रिक्स एंड टेंट्रम वो भी जारी रखता था। वो भी चाहता था कि मेरा ही सिर्फ राज हो, जिसके कारण वो उनका डाउनफॉल होना स्टार्ट हुआ और वो इंडिया से भी ख़त्म हो गए। क्योंकि कंपटीशन जो था ना ट्रेड का इतना था कि सब चाहते थे कि इंडिया के साथ ट्रेड करें। उनको यहाँ का स्पाइसेस और यहाँ के रॉ मटेरियल इतना पसंद आता था कि वो सब यहाँ से ले जाकर जो सेल करते थे उनसे वो अमीर हो जाते थे। तो इसलिए कहते हैं कि पोर्टुगीज़ का भी नज़र था, ने ये डच का भी नज़र था, ब्रिटिश जो थे उनका भी नज़र था। ये सब आपस में ही लड़ते, मतलब स्टार्ट कर दिए थे लड़ना। अब डच और इंग्लिश की जो एनिमिटी, मतलब कि वो जो यहाँ पे उनका दुश्मनी है वो कैसा है डच और इंग्लिश का। तो एक अम्बोजना जो नामक जगह है इंडोनेशिया में, तो क्या किया कि डच जो है ना कि वो जगह को कैप्चर कर लिया, ठीक है, पोर्टुगीज़ से। 1605 में वो पोर्टुगीज़ से कैप्चर कर लिया। और उसके कुछ साल के बाद जब लड़ाई हुई तो इंग्लिश के दस लोग को मार दिया गया और जापानीज नौ लोग मर गए। ये घटना हुई थी 1623 में। तो इस घटना के बाद ना इंग्लिश और जो ये कहते हैं डच, उनके बीच में काफ़ी दूरियाँ बन गई और मतलब राइवलिटी इतना ज़्यादा स्टार्ट हो गया कि अब वो एक दूसरे के लिए खून के प्यासे हो गए, मतलब मार ही देना चाहते थे। पर सोलह सौ सड़सठ में ये जाके एक कॉम्प्रोमाइज़, यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज़ कर लिए दोनों, इंग्लिश और डच, कि हम लोग आपस में वो कहते हैं ना कि इंडोनेशिया में जो है वो डच है और ये जो इंडिया है वहाँ पे सिर्फ ब्रिटिश है। तो इन लोगों का एक कॉम्प्रोमाइज़ हुआ, एक समझौता हुआ कि हम यहाँ पे भाई तुम वहाँ पे, लेकिन वो फिर से वो ब्लैक पेपर ये सब जो चीज़ है वो जारी रखा कि यहाँ से ब्लैक पेपर, कॉटन और अफीम वगैरह जो है उनको ट्रेड करते रहे। पर ये सब चीज़ें फिर इंग्लिश को परेशान करने लगे कि भाई जब हम लोगों में बात हो गया, ट्रीटी हो गया, तो फिर आप क्यों आ रहे हैं, क्यों आप समझौते को तोड़ रहे हैं। अब हम देखेंगे decline of Dutch in India. तो हमने काफ़ी कुछ पढ़ चुका है कि कैसे डच यहाँ पे ट्रेड किया करते थे और उनके बीच में इंग्लिश जो आ गए उनके बीच में ट्रेड राइवलरी स्टार्ट हो गया। ठीक है, अब जो एक एरिया है मलय आर्किपेलागो, ये जो एरिया है आज के समय इंडोनेशिया, मलेशिया और कह ले तो सिंगापुर, ये सब जो एरिया है आज के समय ये मलय आर्किपेलागो के एरिया के कंट्रोल में था। तो ब्रिटिशर्स ने जो ये इनके बीच में जो कॉम्प्रोमाइज़ हुआ था, उन्होंने ये कह दिया कि अब आप इंडोनेशिया में ट्रेड करेंगे डच को और ब्रिटिशर्स जो है वो इंडिया में करेंगे। पर अभी भी आप देखेंगे कि जो डच का जो प्यार है इंडिया से, इंडिया से प्यार मतलब ट्रेड वाला प्यार, मतलब अब वो जो ये जो ट्रेड है इंडिया से उनको अभी भी ज़रूरी था। उनको यहाँ का जो ट्रेड, जो लेविश ट्रेड था, अभी भी वो चाहते थे कि हम इनसे ट्रेड बरकरार रखें। तो ये चीज़ जो सामने आ रही थी, इसके कारण एक थर्ड एंग्लो डच वार होता है सोलह सौ बहत्तर से सोलह सौ चौहत्तर में। अब आप देखेंगे कि जो सूरत, जो पहले ब्रिटिशर्स का जो सेटलमेंट सूरत में था, वो अब बॉम्बे शिफ्ट करता है और इस बीच में जो इनके बीच में जो कह सकते कम्युनिकेशन है वो कट हो जाता है। अब जो ब्रिटिशर्स का जो शिप जो इंग्लैंड की तरफ निकल रहा था यहाँ पे ट्रेड के लिए, कहाँ से निकल रहा था, तो वो बे ऑफ बंगाल से निकल रहा था। तो उनको डच ने वहाँ पे घेर लिया और जब घेर लिया तो उनके बीच में बैटल हुई, जिसमें इनके काफ़ी जो शिप्स थे उसको डिस्ट्रॉय कर दिया गया डच के द्वारा। अब ये सब होता देख के ब्रिटिशर्स को गुस्सा आता है और वो इसके बीच में रिटेलिएट करते हैं और अच्छा खासा रिटेलिएट करते हैं, वो वो डच को हरा देते हैं। पर अभी यहाँ तक ये रुके नहीं।
कई सालों के बाद एक बैटल ऑफ हुगली होता है नवंबर सत्रह सौ उनसठ, 1759 में, जिसमें ये डच को काफ़ी बुरी तरह से क्रश कर देते हैं। उनके जो एम्बिशन थे यहाँ पे इंडिया में उनके ट्रेड करेंगे वो सारा क्रश कर देते हैं, वो बुरी तरह से उनको हरा देते हैं। ये जो काफ़ी लंबा टाइम पीरियड आप यहाँ पे देखेंगे कि जो अम्बोजना का जो ट्रेजेडी हुआ था 1623 में, जहाँ जापानीज और इंग्लिश लोगों की हत्या कर दी गई थी, वो जगह पोर्टुगीज से डच 1605 में छीने थे और 1623 में ये ट्रेजेडी हुआ था। फिर एक कॉम्प्रोमाइज़ होता है सोलह सौ सड़सठ में, फिर एंग्लो डच वार होता था सोलह सौ बहत्तर से चौहत्तर में, फिर बैटल ऑफ हुगली होता है सत्रह सौ उनसठ में। तो ये जो टाइम पीरियड है काफ़ी लंबे समय तक ये मशक्क़त इन लोगों के बीच में जारी रहा और अंत में यही हुआ कि बैटल ऑफ हुगली के बाद परमानेंटली डच को हरा के उन्हें इंडोनेशिया भेज दिया गया। अब वो जो भी कर रहे थे वो इंडोनेशिया से ही कर रहे थे। इंडोनेशिया मतलब जो ये रीजन है मलय आर्किपेलागो, इन एरिया में उनका कंट्रोल था। तो फाइनली डच का यहाँ से इंडिया से डिक्लाइन हो गया। अब व्यूअर्स हम नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट सेशन में हम ये बात करेंगे कि इंग्लिश यहाँ पे कैसे राइज किया। Thanks for watching this video. If you like.